So hello everyone, very very good evening to all of you and welcome to GATE ACADEMY and other education. आप सभी का बहुत ढेर सारा स्वागत आपके अपने चैनल पे। तो कैसे हैं दोस्तों आप सभी? काफी दिनों के बाद मुलाकात हो रही है, तो होप सो कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे और अपने अपनी प्रिपरेशन में एकदम धुआंधार तरीके के साथ में लगे होंगे, है कि नहीं? तो आज के सेशन में खास मेरे साथ मुलाकात हो रही है आपकी और एक लंबा समय बीत गया है हमारी मुलाकात हुए। ए जे चैनल की बात करूं या फिर मैं GATE ACADEMY चैनल की बात करूं, काफी समय के बाद हमारी मुलाकात हो रही है, है कि नहीं? तो कैसे हैं दोस्तों आप सभी? तो एक बार फटाफट से सेशन को लाइक कर लीजिए, सारे दोस्तों के साथ में शेयर कर लीजिए, क्योंकि आज की इंफॉर्मेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट क्यों है? इंपॉर्टेंट इसलिए है दोस्त क्योंकि एक कहावत है ना कि आपके पास में अपने दोस्त से ज्यादा जानकारी अपने दुश्मन के लिए होनी चाहिए, है ना। दोस्त कैसा है, क्या कर रहा है, ये पता हो चाहे ना पता हो, लेकिन दुश्मन कहाँ है, कैसा है, क्या कर रहा है, इसके बारे में हर एक छोटी से छोटी से लेकर के बड़ी से बड़ी सारी की सारी जानकारियां एकदम मस्त तरीके के साथ चकाचक होनी चाहिए। सो हेलो एवरीवन, हाय विकास, कैसे हो दोस्त? तो शेयर कर लेंगे क्या एक बार ही दोस्तों के साथ कि भाई आज सर ऑनलाइन है। हालांकि हम आज कुछ खास ऐसा पढ़ने नहीं वाले हैं, जस्ट आपके लिए एक जो गवर्नमेंट जॉब है उसकी प्रिपरेशन के लिए मैं आपको सिंपल सी इंफॉर्मेशन ही देने के लिए आया हुआ हूं, है ना। तो हम फटाफट से अपने इंफॉर्मेशन वाला जो पार्ट है उसको कंप्लीट करेंगे और जो आपका भी एटीसी का जो बैच चल रहा है उससे रिलेटेड काफी सारी इंफॉर्मेशन मैं आप सभी को देने के लिए आया हूं। तो कुछ कुछ बातचीत हो जाए भाई। Hello Jagannath, hello dear, hi Vikas, Deepu Shah, hello Deepu, कैसे हो आप सभी? तो मैं आप लोग को ऑडिबल हूँ, विजिबल हूँ बढ़िया तरीके से ना? ठीक है भाई, शाबाश। तो फटाफट से एक बार सेशन को लाइक कर लें, दोस्तों के साथ में शेयर कर लें। तो जैसा कि मैं आपसे कह रहा था कि दोस्त के बारे में इंफॉर्मेशन हो चाहे ना हो, लेकिन दुश्मन के बारे में हर एक जानकारी होनी चाहिए। तो अभी अभी गवर्नमेंट की साइड से हमारा एक नया दुश्मन आया और वो है एटीसी। जी हाँ दोस्तों, इसको दोस्त की तरह बिल्कुल मत समझिए, क्योंकि इसमें होने वाले एग्जाम को अपन को एकदम फोड़ डालना है, है ना, उठा उठा के पटक देना है, एकदम फोड़ डालना है और इस एग्जाम को क्रैक करना ही हम सभी का सबसे पहला टारगेट होना चाहिए, है कि नहीं? तो ये एग्जाम को बिल्कुल दोस्त मत समझिए और मैं तो कहूंगा एक मोटे बना लीजिए कि अब की बार आखिरी बार। अब जो आप ये एग्जाम देने जा रहे हो इसमें कुछ इस तरीके से मेहनत कर दो, है ना, कुछ इस तरीके से धुआं उड़ा दो कि आपका इस बार जो है वो आखिरी बार बन जाए, है ना। ये बार आपका आखिरी बार बन जाए, इसके बाद आपको किसी प्रकार का कोई भी एग्जाम देने की नीड ना पड़े, है ना। सर फिर सिलेबस कब से स्टार्ट होगी? बस विकास, अभी आप लोगों के मैथ्स चल रहा है है ना? इंजीनियरिंग मैथ्स भी चल रहा है आपके ऐप पर, साथ ही साथ आपका ऐश्वर्या मैम का न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड चल रहा है, मॉर्निंग में आपका दिशा मैम का इंग्लिश भी रनिंग है। तो बस इसी के साथ साथ बहुत जल्दी ही हम रीजनिंग को भी स्टार्ट कर देंगे, या फिर किसी सब्जेक्ट के एंड होने पर हम रीजनिंग का सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे, ठीक है? तो एज चैनल पर कौन कौन है भाई मेरे साथ में बता दीजिए सर एक बार। YouTube पे अवेलेबल होगा क्या एटीसी प्रिपरेशन कोर्स? निशा, हम पूरा कोर्स तो नहीं, लेकिन हाँ मैं एटीसी के लिए आप लोगों को ये है डेफिनेट कि आ, काफ़ी कुछ जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है या फिर कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि रिपीटेडली आपके पास एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना? कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि रिपीटेडली आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, उनसे रिलेटेड हम आपके लिए ज़रूर काफ़ी कुछ प्रिपरेशन करवा देंगे, ठीक है? उनसे रिलेटेड प्रिपरेशन हम आपके लिए ज़रूर करवा देंगे, ठीक है दोस्त? तो पूरा तो नहीं, लेकिन हाँ हम अपने YouTube स्टूडेंट्स के लिए ज़रूर। सर वो YouTube पर है कि नहीं? विकास, तो ये तो भाई लाइव ऐप कोर्स है, है ना? और YouTube पर कुछ कुछ सेशंस हम लेकर के आएंगे, जस्ट लाइक अ सिलेक्शन वाले क्वेश्चन, जहां पर आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस का फ्लेवर मिलेगा, ठीक है? तो आओ फिर बात कर लेते हैं। सो, यहां पर मैं आपके लिए एक एग्जाम का एनालिसिस लेकर के आया हूं कि, है ना, एग्जाम का एनालिसिस लेकर के आया हूं कि किस किस ईयर में किस किस टॉपिक से रीजनिंग के अंदर में कितने कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे, है ना। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि भाई दोस्त के लिए जानकारी हो चाहे ना हो, लेकिन दुश्मन की संपूर्ण जानकारी हमारे पास होनी ही चाहिए, है ना। सो अगर हम बात करते हैं ब्लड रिलेशन की, तो 2021 में भी दो सवाल आपके सेट टू और सेट थ्री में दोनों में एक एक सवाल पूछा गया था। वहीं 2018 में आप देख सकते हो set one, set two, set three तीनों में पूछा गया था। 2016 में भी सेट वन, सेट टू में पूछा गया था और 15 में भी पूछा गया था। तो इस हिसाब से, इसके मुताबिक जो हमारे पास में यहाँ पर एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक निकल करके आता है वो क्या है? वो है ब्लड रिलेशन। जी हाँ दोस्तों, ब्लड रिलेशन आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है और इसके तीनों टाइप को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है ना। जो उसके तीनों के तीनों टाइप, उन तीनों को बहुत अच्छे से पढ़ना है। तीन टाइप मतलब कि pointing towards, puzzle and coded information, ये तीनों टाइप को आपको बहुत ही बढ़िया तरीके के साथ पढ़ना है। तो कहीं ना कहीं जो हमारा ब्लड रिलेशन यानी कि रक्त संबंध का टॉपिक है भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस एनालिसिस के थ्रू ही पूरा का पूरा पेपर बन रहा है, यानी कि अभी तक के एग्जाम में जितने भी टॉपिक आए हैं वो सारे के सारे आपकी स्क्रीन पर हैं। लेकिन सर ये तो कुछ कम टॉपिक है, हाँ अगली वाली स्लाइड में बाकी के हैं, है ना। तो अगली वाली स्लाइड में बाकी के बारे में मैं आपको बता दूंगा। अगर हम यहां पर देखें कोडिंग डिकोडिंग, तो आपके पास GATE ACADEMY चैनल पर मेरे बकायदा प्लेलिस्ट अवेलेबल है ब्लड रिलेशन की भी, कोडिंग डिकोडिंग की भी, है ना। तो यदि आप यूट्यूब पर देखना चाहो तो वहाँ पर भी देख सकते हो, लेकिन एक नए सिरे से खास एटीसी के लिए डिजाइंड क्वेश्चंस को अगर आप पढ़ना चाहते हो तो जरूर फिर मेरे साथ में जुड़िएगा, ठीक है। तो कोडिंग डिकोडिंग एक second one the most important topic है, है ना। Blood relation and coding decoding. Coding decoding से आपको बहुत ही बेहतर सवाल पूछे गए। याद है ना, मैंने आप सभी लोगों को अल्फाबेट्स की पोजीशन से याद करवाई थी, भूले तो नहीं है ना जनाब? अभी भी सारी कुछ चीजें याद है ना? अगर याद है तो फटाफट से कमेंट करके बताओगे कि क्यू की प्लेस वैल्यू कितनी होती है। बताओ फटाफट से कमेंट करके सारे बच्चे। हेलो राहुल आनंद एंड जगन्नाथ, फटाफट से कमेंट करके बताओगे कि क्यू के लिए पोजीशन कितनी होती है, ठीक है। क्यू के लिए पोजीशन जो है वो कितनी होती है, ठीक, फटाफट से बता दो, फटाफट से, ठीक है। तो यहाँ पर देखें अगर अपन कैलेंडर, तो कैलेंडर उतना खास टॉपिक नहीं है क्योंकि अभी तक इससे सिर्फ एक ही सवाल पूछा गया है, लेकिन फिर भी अगर आया हुआ है तो उससे कुछ ना कुछ पढ़ना तो जरूरी है। विकास, तिलक, निशा, बहुत बढ़िया भाई, याद है, यानी कि सबको याद है ना। तो फिर जल्दी से फिर डब्ल्यू के लिए भी बता दो जरा कितना होता है। डब्ल्यू के लिए एक बार कमेंट करके बताओ तो जरा कितनी होती है। वहीं अगर डायरेक्शन से देखें तो ये 2021 और 2015 में पूछा गया था और अब 2022 में भी पूछा जाएगा। मेरे से लिख करके ले लो, मैं जिन टॉपिक पर सर्कल कर रहा हूं उन टॉपिक से सवाल आपको एग्जाम में जरूर दिखाई देंगे। वहीं अगर हम वेन डायग्राम की बात करते हैं तो 2018 के में ही पूछा गया था, 2016 और 15 में भी नहीं पूछा और 22 में भी नहीं पूछा। लेकिन ये तय है, मैं आपको बता रहा हूं कि काउंटिंग ऑफ फिगर से एक ना एक सवाल जरूर आएगा। काउंटिंग ऑफ फिगर से एक ना एक सवाल आपका जरूर आएगा। बहुत बढ़िया Chetna and Sumanshu, very good. Dheeraj, today itself I bought the ATC code. क्या बात है धीरज, बहुत बढ़िया। अब अपन फैमिली मेंबर जुड़ गए सभी लोग, है ना। चलो दिवाकर, विकास, रूपाली, बहुत बढ़िया भाई, Neha. Now odd one out, odd one out तो मतलब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता या पढ़ा नहीं जाता। क्या बात कर रहे हैं सर, इतने सारे क्वेश्चन आते हैं और फिर भी ऑड वन आउट में पढ़ने जैसा कुछ नहीं होता। लिटरली उसमें पढ़ने जैसा कुछ नहीं होता। बस एक सिंपल सा प्रोसीजर है कि चार ऑप्शन है, चार में से तीन ऑप्शन किसी एक प्रकार से आपस में एक रिलेशन बना लेंगे, एक फैमिली बना लेंगे और बनने वाली उस फैमिली में बचा हुआ एक ऑप्शन शामिल नहीं हो पाएगा। ये कैसे होता है? तो इसमें ऑड वन आउट में बहुत सारी चीजें होती है, जैसे मीनिंगफुल वर्ड्स का odd one out, non meaningful words का ऑड वन आउट, नंबर्स में ऑड वन आउट, रिलेशंस यानी कि मीनिंगफुल रिलेशंस में odd one out, non meaningful relations में ऑड वन आउट, इस प्रकार से बहुत सारी चीजें रहती हैं, है ना।
तो तरुण रंजन सर भी हैं हमारे साथ। Hello sir, very good evening. और कल सर, मतलब आने वाले सेशन में आपके तरुण सर जो है वो जीएस का पार्ट डील करने वाले हैं, तो सर का भी आपको इस प्रकार से पूरा का पूरा एनालिसिस मिलने वाला है, ठीक है। तैयार रहिएगा भाई आप लोग सर से मुलाकात करने के लिए। ऑर्डर एंड रैंकिंग, तो देखो ऑड वन आउट तो आएगा ही आएगा, ऑर्डर एंड रैंकिंग से भी सवाल आने की पॉसिबिलिटी है। और रही बात मैथमेटिकल ऑपरेशन की, तो इससे सवाल नहीं आएगा। हालाँकि मैथमेटिकल ऑपरेशन बहुत इजी टॉपिक होता है, जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बॉडमास रूल का यूज करके अपन सारी चीजें सॉल्व कर सकते हैं। इसी के साथ और आगे मैं आपको सारे के टॉपिक बता देता हूं भाई। एक मिनट, ये दिख क्यों नहीं रहा? कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से आ, इसमें प्रॉब्लम आ गई है, तो ये विजिबल नहीं हो पा रहा है, ठीक है। देखते हैं इसको अपन कैसे विजिबल करा सकते हैं, और तो कोई तरीका है नहीं। चलो कोई बात नहीं, बाकी के topics फिर मैं आपको बता दूँगा कि उसमें क्या-क्या चीजें हैं। Sir math class is also going now, how to attend both. बस गरिमा पांच मिनट का ही सेशन है, आपको जस्ट इंफॉर्मेशन बताने आया था मैं कि जो विमान बैच है double AAI-ATC का, यहाँ पर आपको लगभग लगभग अप्रॉक्स में जो है वो साढ़े तीन सौ घंटे है ना, जो है साढ़े तीन सौ घंटे की लाइव क्लासेस मिलने वाली है। साढ़े तीन सौ घंटे की आपको लाइव क्लासेस मिलने वाली है, और ये एक्चुअली में इससे भी ज्यादा है, है ना। अगर मैं कहूँ ना तो कहीं ना कहीं इससे भी ज्यादा है, क्योंकि आपके पास में लाइव और रिकॉर्डेड दोनों ही अवेलेबल होंगे। वही कंप्लीट सिलेबस का कवरेज होगा, चाहे वो कोई से भी topics हो, कैसे भी हो। नॉन टेक कंप्लीट आपका कवर करवा रहे हैं, फिजिक्स है आपके पास में और मैथ्स भी है आपके पास में, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें हम कवर करेंगे एकदम बढ़िया तरीके के साथ, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। Now workbook in PDF format, तो ये पीडीएफ जो है आपके पास में डाउनलोडेबल फॉर्मेट में अवेलेबल रहेंगे, आप इनको बढ़िया तरीके के साथ डाउनलोड कर सकते हो, सारी चीजों को मस्त से पढ़ सकते हो, ठीक है। 2000 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चन है आपके पास में यहाँ पर, है ना। 2000 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चन है, बेहतरीन तरीके से प्रैक्टिस कीजिए। और हिंदी और इंग्लिश अपन तो पढ़ाते हैं इसे भाई, है ना। तो मेरी पूरी की पूरी नॉन टेक टीम आपके साथ में मुलाकात करने वाली है। तरुण सर है, अमन सर है, दिशा मैम ले रही है, ऐश्वर्या मैम ले रही है, और सर जी की भी क्लासेस जो है वो शुरू हो चुकी हैं।
ठीक है। और प्रीवियस ईयर की रिकॉर्डेड लाइब्रेरी भी आपके पास में अवेलेबल है। और बहुत अच्छी बात यह है कि वन ईयर की कोर्स वैलिडिटी है, है ना। और जो सबसे बेस्ट पार्ट है वो है आपका सिर्फ और सिर्फ 3500 का इंक्लूसिव जीएसटी के साथ में प्राइस, ठीक है। तो फटाफट से जाएँ, अपना कोर्स बुक कर लें एकदम बढ़िया तरीके के साथ, क्योंकि ये सारी की सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक। तो बस यही इंफॉर्मेशन मैं आपको देने के लिए आया हुआ था। Please tell reasoning class schedule. Reasoning class schedule आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। अभी तो आपके जो अदर सब्जेक्ट्स हैं वो रनिंग है, वो ऑन गोइंग है, है ना। जैसे ही वो हो जाते हैं तो फिर आपको इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो चलो ठीक है दोस्तों, जल्दी मुलाकात करते हैं हम नए नए क्वेश्चंस के साथ कल। आप तो ये इंफॉर्मेशन जो थी वो रीजनिंग से रिलेटेड थी, ठीक है, ये रीजनिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन थी। तो एक कुछ दिक्कत आई थी इसमें जिसकी वजह से वो ओपन नहीं हुआ, तो मैं आपको इस पे एक और वीडियो बना करके दे दूँगा जहाँ पर आपको इसकी कंप्लीट, पूरी की पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। सो आज के लिए बस बातचीत इतनी ही थी, जल्दी मुलाकात करते हैं और हम काफी सारे फिर प्रैक्टिस क्वेश्चंस को भी सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो अगर आप कंप्लीट बेसिक से पढ़ना चाह रहे हो तो फटाफट से हमारे साथ में जुड़ जाओ। ट्वेंटी सेवेंथ जो है वो लास्ट डेट ऑफ ऑफर की, तो ऑफर पीरियड का कंप्लीट फायदा उठाइए और बेहतरीन तरीके के साथ हमारे साथ जुड़ जाइए। Thank you very much, bye bye, take care all of you, जय हिंद।